प्रेंड्स आईए इस प्रब्लम को सॉल करते हैं, question क्या कहता है, the average of 7 consecutive number is 20, the largest of this number is, क्या कह रहा है question में, कि 7 consecutive numbers, consecutive numbers क्या होते हैं, जैसे 1, 2, 3, 4, ये क्या है, consecutive number है, क्योंकि इसमें कोई gap नहीं है, एक add करने पर संख्या बढ़ जाती है, तो इस तरीके के numbers को क्या बोलते हैं, consecutive numbers बोलते हैं, तो हमें question में बोला है, कि 7 ऐसे consecutive numbers हैं, जिनका average क्या दिया रखा है, वो दिया रखा है 20, तो हमसे पूछ रहा है कि largest number बताईए, जैसा कि हमें पता है, यह जो average होता है, वो हमेशा middle term होता है, for example, a और b के बीच का बोई average होगा, माल लिजे यहां पर value 2 है, और यहां value 4 है, तो जो average हैगी, वो इसके बीच के आगी, और इन दोनों के average के आगा, 2 plus 4 by 2, that is equal to 6 by 2, that is equal to 3, यहां 3 आगा, it means यह बीच का आएगा, ठीक है, तो हमेशा जो average होता है, वो middle term होता है, ठीक है, तो हमें क्या है, seven numbers है, seven numbers मतलब, a, b, c, d, e, f, g, seven numbers हो गए, और seven numbers होने की वज़ा से, हमें जो average हैगा, वो middle term होगा, middle term इस case में क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा d, ठीक है, तो d की क्या value दे रखी है, 20 दे रखी है, क्यों, क्योंकि यही average है, और हमसे पूछ रहा है कि, सबसे बड़े number की value बताएगे, तो 20 के आगे क्या हो जाएगा, कौन सा दूसरा number हो बताएगा, 21, 22, और 23, 23, G की value 23 आएगी, 23 सबसे बड़ी value है, इस सातों, नमबर में से option 2, 23 इस question का सही answer है,